नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर दिल्ली के शराब घोटाले से जुड़ी हुई आपको बता रहे हैं। शराब घोटाले को लेकर आम आदमी पार्टी और BJP दोनों एक दूसरे पर हमलावर है। आम आदमी पार्टी की तरफ से घोटाले को लेकर कोई बात सामने नहीं रखी जा रही है, पर हर दिन हर रोज आम आदमी पार्टी के अलग-अलग नेता कार्यकर्ता प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और BJP पर कई बड़े-बड़े आरोप लगाते हैं। आज Manish Sisodia ने एक ट्वीट करके BJP पर एक गंभीर आरोप लगाया है। उनका कहना है कि BJP विधायकों को खरीदने की कोशिश कर रही है। तो सीधा आपको वो ट्वीट दिखाते हैं कि Manish Sisodia ने ट्वीट करके क्या कुछ लिखा है। Manish Sisodia ने ट्वीट करके लिखा है कि मुझे तोड़ने में फेल हो गए तो अब आपके अन्य विधायकों को 20-20 करोड़ का ऑफर देकर रेड का डर दिखाकर उन्हें तोड़ने की साजिश शुरू कर दी। BJP संभल जाए, ये अरविंद केजरीवाल जी के सिपाही है, Bhagat Singh के अनुयायी है, जान दे देंगे पर गद्दारी नहीं करेंगे। इनके सामने आपकी ईडी CBI किसी काम की नहीं। तो पहले Manish Sisodia ने ये आरोप लगाया कि मुझे BJP की तरफ से ऑफर आया है, सीएम पद का ऑफर आया है, मुझे कहा जा रहा है कि BJP ज्वाइन कर ले, अगर वो ज्वाइन कर लेंगे तो CBI और ईडी की जो कार्रवाई है वो बंद हो जाएगी। और अब इस बीच एक बड़ा आरोप, आज एक नया आरोप Manish Sisodia ने ये लगाया कि विधायकों को तोड़ने की कोशिश की जा रही है। इसी बीच अरविंद केजरीवाल ने अपने घर पे एक बड़ी बैठक बुलाई है। इस पूरे मामले में क्या कुछ है ताजा अपडेट, उसी के साथ मेरे साथ न्यूज रूम से जुड़े हुए हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. हर दिन आम आदमी पार्टी की तरफ से एक नया नया आरोप सामने आता है। आज उनका कहना है कि विधायकों को तोड़ने की कोशिश की जा रही है।
देखिए, आरोप नहीं आता, ये छलावा करते हैं। इनसे जो सवाल पूछा जाता है उसका वो तो जवाब नहीं देते। घोटाले के बारे में पूछा जा रहा है, पूछा जा रहा है, कम से कम 20-25 बड़े-बड़े सवाल हैं, एक भी सवाल का ये जवाब देंगे नहीं, बल्कि सवाल के जवाब में ये नए-नए सुगुफा, अफवाह, आरोप, झूठ बोलने में। देखिए, मैं शुरू से कह रहा हूं, this Aam Aadmi Party it's a bunch of pathological liars. झूठ बोलने में इनमें कोई उसकी सानी नहीं है, अनपैरेलल। अब Manish Sisodia ने ट्वीट कर दिया 20 करोड़, कहीं अखबार में छपा हुआ मिल रहा है 25 करोड़। कल ये लोग कह रहे थे कि 5 करोड़, कि हमारे विधायकों को 5 करोड़ रुपए ऑफर दिए जा रहे हैं। अब कितना ऑफर दिया जा रहा है ये तय कर लो भाई। अगर ऑफर दिया जा रहा है तो भाई उसका सबूत कहाँ है? कैसे ऑफर दिया जा रहा है? सपने में या फोन पे या ईमेल के जरिए या एसएमएस के जरिए या व्हाट्सएप के ऊपर या आदमी भेज के?
आप तो बड़े होशियार थे। इस फ्रॉड केजरीवाल की बात को अगर आप रिप्ले कीजिए पुराना, कि अगर कोई तुम्हें भ्रष्टाचार करता हुआ दिख जाए तो अपना मोबाइल पे उसका वीडियो बना लेना और वीडियो हमें दे देना, एक मिनट में उसके खिलाफ कार्रवाई करेंगे, यही बोलता था ना। पूरी दुनिया को तो तुमने सिखा दिया और तुम्हारे ये जो बेवकूफ किस्म के एमएलए हैं वो तुम्हारी बात को नहीं मानते। बुलाओ, मीटिंग करो, डांटो उनको, बोलो कि दुनिया को मैं ज्ञान देता हूं, तुम ही जो हमारे ज्ञान पे नहीं चलते है क्या? ये सब बेकार की बातें हैं। Manish Sisodia ये बताए कि तुमको किसने फोन किया, एसएमएस आया या व्हाट्सएप चैट आया? क्योंकि सबसे पहला तो सबसे पहले तो Manish Sisodia ने ही शुरू किया कि हमें खरीदने की कोशिश की जा रही है, हमें सीएम बनाने की कोशिश की जा रही है। अरे भाई, तुम्हारे मन की अभिलाषा है कि भाई मैं सीएम बनूं, ये BJP वाले तुमको नहीं बनाएंगे। तुम्हारी हैसियत ही क्या है? Are you a mass leader? भाई आम आदमी पार्टी के बाहर जाओगे मुखिया का चुनाव नहीं जीत पाओगे, ये तुम्हारी हैसियत है। और ख्वाब जो है ये बड़े बड़े ये झूठ देश की जनता ने बहुत सुन लिया, सच्चाई बताना शुरू करो। अगर आपको भारतीय जनता पार्टी की तरफ से कोई ऑफर आया तो पहला झूठ तो यही है कि पहले आपने कहा कि भाई मैसेज आया, गूगल कीजिए, अखबारों में छपा हुआ संदेश आया, मैसेज आया, फिर आपने कह दिया कि भाई हमें फोन आया, और अगर फोन आया तो कहाँ है उसकी रिकॉर्डिंग, किसने किया, क्या नंबर है, या कोई भी पागल व्यक्ति, कोई भी तुम्हारी पार्टी का तुम्हारा ही मित्र तुमको फोन करके ये बता दे कि मैं गडकरी जी के यहाँ से बोल रहा हूँ, तुमको मैं इतने रुपए दे दूंगा, तुम उसको मान लोगे? ऊपर के कंपार्टमेंट में कुछ माल मटेरियल है या पूरा खाली है?
उनका फोन तो CBI के पास है।
और सबसे बड़ी अच्छी बात आपने कही कि फोन तो CBI लेके चली गई, लैपटॉप भी CBI लेकर के चला गया। तो ये बेकार की बातें हैं। और ये जो संजय सिंह है, इसने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की चार जो है अपने चमचों को बगल में बिठा लिया और ये कहा भाई इसको भी ऑफर आया, इसको भी ऑफर, कोई सबूत दोगे? हर चीज में पूरी दुनिया में कोई
शुक्र है कि संजय सिंह ने ये नहीं कहा कि मुझे भी ऑफर है।
भाई आम आम आदमी पार्टी के साथ दिक्कत क्या है कि इनके ऊपर आरोप लगाओ तो कहेंगे, बोलेंगे सबूत कहाँ है। तुम किसी के ऊपर आरोप लगाओ तो उसका सबूत तुम दिखाओगे नहीं। लेकिन इसकी जरूरत क्यों पड़ी, ये समझना है। पागल लोग नहीं है ये, बड़े शातिर कुटिल किस्म के लोग हैं। झूठ बोलना में माहिर हैं, लेकिन झूठ बोलने की आवश्यकता क्यों पड़ी? वो इसलिए पड़ी क्योंकि आज इनसे कुछ अलग किस्म के सवाल किए गए। पहली बात ये, उनसे सवाल किया गया, उनसे पूछा गया कि क्या नई आबकारी नीति के लिए कोई सरकारी कमेटी बनाई गई थी? क्या यह तय हुआ था कि उस कमेटी के रिकमेंडेशन के ऊपर ही हम नई आबकारी नीति बनाएंगे? तो उस कमेटी ने जो रिपोर्ट दी, क्या उसको आपने फॉलो किया? आपने फॉलो किया या फिर ठीक जो रिकमेंडेशंस आए थे उससे ठीक उलट किया? और अगर आपने ठीक उलट किया तो ये सवाल का जवाब कौन देगा? न्यूयॉर्क टाइम्स देगा, वॉशिंगटन पोस्ट देगा कि ये केजरीवाल Manish Sisodia देगा? आपने जो नीति बनाई है उसका जवाब कौन देगा? और उसमें क्या पूछा गया? उसमें पूछा गया कि ये जो डिस्ट्रीब्यूशन का काम है, ये जो रिटेलशिप का जो काम है, ये जो लिकर बनाने वाली कंपनी है, ये सब अलग-अलग होने चाहिए। और उसमें पूरा का पूरा दो तीन रिकमेंडेशन है कि अगर एक ही प्रकार के लोगों को आप ये सारी चीजें दे देते हैं तो उससे कार्टेलाइजेशन हो जाएगा, वो एक सिंडिकेट बन जाएगा, कार्टेल बन जाएगा और वो मनमानी करेंगे मार्केट में। इसलिए रिटेल जो है वो इंडिविजुअल लोगों को दिया जाए। आपने किया नहीं किया? दूसरा सवाल इनसे पूछा गया कि ये केजरीवाल बताए, ये सिसोदिया बताए कि अमनदीप ढल को ये जानते हैं या नहीं। सीधा सा सवाल है, नहीं जानते हो तो संजय सिंह बता दो कि भाई नहीं जानता मैं। और ये सवाल इसलिए जरूरी है क्योंकि ऐसा कैसे हो सकता है कि ये शराब माफिया, उसको दिल्ली में भी लाइसेंस मिलता है और इसी अमनदीप ढल को वो पंजाब में भी मिल जाता है। क्या कनेक्शन है? क्या ये बताएगा कि अमनदीप ढल के साथ Manish Sisodia की कोई मीटिंग नहीं हुई, कोई तस्वीर नहीं है? क्या अमनदीप ढल केजरीवाल से उसकी जान पहचान नहीं है? भाई शराब माफिया बोल भाई बिक गया, माने हमको खरीदने की कोशिश की जा रही है, खरीदने की कोशिश, भाई तुम तो पहले ही बिक गए, ये बीजेपी के हाथों नहीं, तुम तो रेंगते हुए शराब माफिया के सामने खुद के खुद को ही बिकवा दिया, तुम तो खुद को बेच के आ गए। इन सवालों का जवाब कौन देगा? इन सवाल का जवाब ये नहीं देंगे। इनसे एक और चीज पूछा गया, जो इतनी जो दिक्कत हो रही है वो इसलिए कि इनको सवाल पूछा जाता है और ये भागने के रास्ता इनको मिलता नहीं है, तो ये आरोप से जो है वो लगाते हैं।
लेकिन इसी बीच अरविंद केजरीवाल ने एक बैठक बुलाई है, कहना है कि पार्टी को एकजुट करने की कोशिश की जाएगी क्योंकि बार-बार बीजेपी की तरफ से ऑफर आ रहा है विधायकों को।
देखिए ये फ्रॉड है। वो उस मीटिंग में होगा क्या, इस मीटिंग में तय होगा कि भाई किसी से करवाओ फोन, जैसे पिछले बार इसने किया था कि अपने ही लोगों से फोन करवाया कि भाई हम अरुण जेटली जी के यहाँ से बोल रहे हैं, आम आदमी पार्टी के नेता अरुण जेटली के स्टाफ बन करके ये फ़ोन कर रहे थे, उसको रिकॉर्डिंग भी कर रहे थे। तो ये ड्रामाबाज व्यक्ति है, ये जो कहता है, इसका जो डिफिनेशन, जो टिपिकल मैं आपको बता दूं, ये आदमी सोचता कुछ है, करता कुछ है और कहता बिल्कुल ही कुछ है। ये व्यक्ति टिपिकल जो कहते हैं भाई, जो फिल्मों में एक विलन किस्म का जो नेता होता है ना, उस किरदार में ये केजरीवाल फिट बैठता है। बैठक करने की आवश्यकता इसलिए पड़ रही है कि पहली बार इसको वर्ड टू वर्ड जवाब मिल रहा है। पहली बार इसकी चोरी बाद में नहीं, ऑन द स्पॉट पकड़ी जा रही है और हर चीज में ये बेनकाब होता जा रहा है, इसलिए ये छटपटा रहा है। और ये जो शराब घोटाला है, इसमें अब ज़्यादा CBI को विलंब नहीं करना चाहिए, ईडी को विलंब नहीं करना चाहिए। पहले कार्रवाई हो, उसके बाद बयानबाजी हो, ये केंद्र सरकार की तरफ से होनी चाहिए।
जी, धन्यवाद अपडेट के लिए। तो शराब घोटाले को लेकर CBI फुल टू एक्शन में है और CBI के एक्शन से ही आम आदमी पार्टी के अंदर बौखलाहट है, तभी वो घोटाले को लेकर कोई सवाल जवाब नहीं करते। मीडियाकर्मी अगर उनसे कुछ घोटाले को लेकर सवाल पूछते हैं, BJP की तरफ से कोई सवाल दागे जाते हैं, वो उसका जवाब ना देकर BJP पर कई आरोप लगाते हैं। रोज हर दिन एक नया नया झूठ बोलते हैं। अब एक नया झूठ आम आदमी पार्टी की तरफ से ये सामने आया कि विधायकों को खरीदने की कोशिश की गई है। शराब घोटाले पर Capital TV की नजर बनी हुई है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन रवि के साथ मैं पूजा, Capital TV.